हेलो गाइज, RACEVA ACADEMY पे आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। RACEVA ACADEMY आप लोगों का तहे दिल से स्वागत करता है। मैं भी बहुत तहे दिल से आप लोगों का स्वागत करता हूं। आप लोग हमसे जुड़े हुए हैं, जुड़े हुए हैं वो भी पढ़ाई के क्षेत्र में, तो ये तो सबसे अच्छी बात होती है। ठीक है, चलिए चलते हैं अपने लेक्चर पे। बी डबल ई के लेक्चर में आपको पढ़ा रहे थे एसी फंडामेंटल। क्या पढ़ा रहे थे बेटा? AC fundamental. ओके, आइए देखते हैं कि एसी फंडामेंटल क्या होता है। देखिए, एसी फंडामेंटल में मैंने बहुत सी चीजें आपको पढ़ा रखा था। आज हम पढ़ेंगे टू फेज सिस्टम। कौन सा system? Two phase system. Two phase system कौन सा बाबू? टू फेज सिस्टम क्या होता है? ठीक है, तो देखो, जब भी आपको टू Phase Supply जनरेट करना है तो उसके लिए हमारे पास होना चाहिए फेज, एक फेज और एक क्या होना चाहिए? न्यूट्रल। जैसे मैं बात करूं कि अगर हमारे पास दो कॉइल है, जैसे दो कॉइल अगर मान लीजिए ऐसे है, अगर ए मान लीजिए एक है हमारे पास इस फेज का, यह है फेज और यह है न्यूट्रल। अगर उसी तरह एक और हमारे पास फेज है, ये है फेज और ये है न्यूट्रल, तो इन दोनों न्यूट्रल को आपस में जोड़कर एक न्यूट्रल निकाल के लेके जाएंगे तो हमारा क्या हो जाएगा? फेज, फेज और न्यूट्रल। ये हमारी टू Phase Supply होती है। बनाते कैसे हैं हमको इसके बारे में चर्चा करना है। ठीक है, तो देखिए, चलिए बनाने के लिए हमने आपसे क्या बोला था कि अगर आप टू फेज, अगर आप टू फेज की सप्लाई, टू फेज बोलते हैं इसे, टू फेज की सप्लाई अगर आप जनरेट करना चाहते हैं, अगर आप टू फेज की सप्लाई जनरेट करना चाहते हैं तो उसमें दो कंडक्टर को रखना पड़ेगा। ठीक है, तो हम पता करेंगे कि फेज के बीच का कोण कितना होगा। फेज के बीच का कोण, फेज के बीच का कोण या कलांतर कितना होगा। तो कोण हम कैसे पता करते हैं, बताए थे आपको, 360 टोटल होता है, उसमें डिवाइड कर जाएगा टू का, कितना आ जाएगा बाबू? तो इसमें जो कोण आएगा दोनों के बीच का वो कितना आ जाएगा? 180 डिग्री। ओके, 180 डिग्री। अब चलो, अब टू फेज की सप्लाई बनाया जाए। यहां पर टू फेज की सप्लाई आप कैसे बनाएंगे जरा उसको देखा जाए। ठीक है, देखो अगर हम यही मान लो कि ऐसे मान लो को रोटर है गोल सा, ऐसे गोल सा रोटर है, ठीक है। और मैंने, ध्यान दीजिएगा इसमें, और देखो मैंने एक तरफ जो है नॉर्थ रखा हुआ है, एक तरफ नॉर्थ होगा तभी तो ईएमएफ उत्पन्न होगा। एक तरफ नॉर्थ है और दूसरी तरफ क्या है, साउथ है, नॉर्थ है और साउथ है। तो फ्लक्स रेखाएँ नॉर्थ से कहां जाएँगी, साउथ की ओर जाएँगी। फ्लक्स रेखाएँ नॉर्थ से किस साइड में जाएँगी, साउथ में। लेकिन इस बार इसमें जो कंडक्टर की संख्या है वो दो है। तो एक कंडक्टर को मैंने मान लिया कि ऐसा रखा गया है, ध्यान देना, एक कंडक्टर को मैंने ऐसा रख दिया, ये हमारा फर्स्ट फेज बनाएगा। इस फेज का, इस फेज का यह हमारा हो जाएगा फेज और ये हो जाएगा न्यूट्रल। ओके, जैसे यहां बताए थे आपसे। उसी तरह, उसी तरह मान लीजिए, उसी तरह मान लीजिए कि इसमें इसके सेंटर से लेगा, सेंटर से अगर इसी तरह एक और इसमें फेज रख दिया जाए, लेकिन कितने अंश पर होना चाहिए देख लीजिए, ध्यान दीजिएगा 180 अंश पर। तो 180 अंश पर जब रखा जाएगा तो जस्ट इसी के ऊपर आएगा वो 180 अंश। तो देखो इसका फेज यहां पर है और न्यूट्रल यहां पर है, तो इस भाई साहब का फेज यहां होगा, फेज देखिए इनका यहां होगा और न्यूट्रल यहां होगा, ये ध्यान देना है, तभी तो 180 बनेगा फेज और फेज 180 से कोण बनेगा इन दोनों के बीच में, तभी तो 180 से कोण बनेगा। अब चलिए इसका डायग्राम शो किया जाए, इसका डायग्राम कैसे होगा, जरा इधर आइए। अगर मैं इसका डायग्राम शो करना चाहूं, जरा ध्यान दीजिएगा। देखिए अगर इसका डायग्राम आप शो करेंगे, अगर इसका डायग्राम आप शो कर रहे हैं तो चलिए पहले इसका बनाते हैं, इस वाले फेज और न्यूट्रल का, ठीक है। तो देखो यहां फेज है तो इसका ग्राफ यहां से स्टार्ट होगा, ठीक, यहां से। तो देखो जब इसको हम ऐसे रोटेशन कराएँगे, जब रोटेशन ऐसे कराएँगे तो ये भाई साहब ऊपर जाएँगे, तो ये बनवा चुके हैं, इसके लिए तो आपको पढ़ा ही चुके हैं। ऊपर जाएगा तो ग्राफ ऊपर जाएगा, और नीचे आएँगे तो ग्राफ नीचे आएँगे, फिर ऊपर जाएँगे तो ग्राफ ऊपर जाएगा, नीचे आएँगे तो ग्राफ नीचे आएँगे, और यही प्रक्रिया क्या रहेगी, चलती रहेगी। ओके, थोड़ा और नीचे और नजदीक बना दिया जाए इसको, थोड़ा और इसको, आ, थोड़ा और इसको नजदीक बनाया जाए।
ठीक है, देखो ये देखो ऊपर जाएगा फिर नीचे आएंगे, फिर ऊपर जाएगा फिर नीचे आएंगे। आप चाहे तो बहुत से दिखा सकते हैं चक्रों की संख्या, मैंने इतना दिखा रखा है। ओके, ये किसके लिए है? तो ये हमारा फेज नंबर P1 मान लो, ये P1 फेज है और ये P2 फेज है, P1 के लिए मान लो। अब जरा चलो P2 के लिए ध्यान देना, जब ये भाई साहब ये सब ऊपर जाएंगे तो ये वाला नीचे आएगा। देखो ये जब ऊपर जाएंगे तो ये वाला कहां आएगा? नीचे आएगा, ठीक। और जब ये भाई साहब नीचे आएंगे तो देखो ऊपर जा रहे हैं तो नीचे, ये यहां पर जाएंगे तो यहां पर आएगा, ये यहां आएंगे तो यहां पहुंच जाएगा, फिर इसमें जीरो, मतलब सेम टू सेम चलेंगे, लेकिन कैसा चलेंगे? अपोजिट चलेंगे। ओके, ये हो जाएगा कौन सा फेज? P2 फेज। तो ये वाला जब पॉजिटिव होंगे तो निगेटिव, ये पॉजिटिव निगेटिव, देखो ऊपर जितना मिला सब पॉजिटिव, नीचे मिला वो निगेटिव है। इस प्रकार देखोगे कि अगर आप टू फेज की सप्लाई ऐसे जनरेट कर रहे हैं 180 अंश पे रखकर, तो उस कंडीशन में एक पॉजिटिव होगा दूसरा निगेटिव हो जाएगा, अतः इसका रिजल्टेंट जो ईएमएफ आएगा वो कितना आएगा? जीरो आएगा। ओके, क्यों जीरो आएगा देख लो, अगर एक का EMF equation E equal to मैं लिखूं ईएम साइन ओमेगा टी, तो दूसरे का इक्वेशन कितना हो जाएगा? E equal to EM sine omega T में कितना जोड़ दिया जाए? 180 अंश आगे चल रहा है इनसे, अरे यार यहां पर है तो यहां पर 180, तो 180 जोड़ देना इसमें, इक्वेशन नंबर सेकेंड। ठीक है, अब देखो इन दोनों को जोड़ के देखना रिजल्टेंट कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। ओके, 180 अंश पे है ना, तो जीरो आ जाएगा। इसका मतलब क्या हुआ कि आप टू Phase Supply में जो कोण आप बना रहे हैं टू Phase Supply बनाने के लिए, वह 180 नहीं बना सकते हैं, क्योंकि 180 पर रिजल्टेंट ईएमएफ कितना मिलेगा आपको, जीरो। तो मशीन का जो रिजल्टेंट ईएमएफ है अगर वो जीरो हो गया तो फिर मशीन बनाने से कोई फायदा नहीं होगा। ओके, इसलिए आप 180 अंश पर कंडक्टर को नहीं रखेंगे। रखना रूल तो यही कहता है 180 पर रखिए, लेकिन हम क्या कर रहे हैं, 180 अंश पर रखने पर रिजल्टेंट कितना हो जा रहा है, जीरो हो जा रहा है। तो हम उसके लिए क्या करेंगे भाई, तो उसके लिए जो हमारे कंडक्टर्स हैं उसको 90 डिग्री पर रखेंगे। तो चलते हैं 90 डिग्री पर रख के देते हैं। ओके, हम अभी भी पढ़ रहे हैं कौन सा सप्लाई भाई, टू Phase Supply. कौन सप्लाई, टू Phase Supply.
ओके, टू Phase Supply हम कितने अंश पर रखेंगे अब? अब हम थीटा का मान कितना रखेंगे? अब हम जो थीटा का मान है वो रखेंगे 90 डिग्री। मतलब कंडक्टर्स को एक दूसरे से कितना अंश पर रखना है? 90 डिग्री पर रखना है। ओके, आइए देखते हैं 90 अंश पर कैसे बनेगा ये, जरा ध्यान दीजिए। जैसे मान लीजिए कि हमारा ये था रोटर, ये था रोटर, मान लीजिए ये भाई साहब रोटर हैं और इनके दोनों साइड में, दोनों साइड में एक नॉर्थ है और दूसरा साउथ है। अब इसको बार-बार हम नहीं बनाएँगे, आप समझ भी सकते हैं एक नॉर्थ है, दूसरा कौन सा है, साउथ है। तो फ्लक्स रेखाएँ नॉर्थ से किधर जाएँगी? साउथ की तरफ जाएँगी। ओके, अब इसमें हम दो कंडक्टर रख रहे हैं, इसमें हम दो कंडक्टर रखेंगे। एक कंडक्टर को मैंने मान लिया कि ये हमारा पहला कंडक्टर है, आया समझ में? ये हमारा पहला कंडक्टर है जिसका ये फेज है और ये क्या है, न्यूट्रल है। तो इसको हम नाम दे रहे हैं P1, ठीक है, P1 phase है। और एक और कंडक्टर रखिए इसमें, एक और इसमें कंडक्टर रखिए, लेकिन वह कंडक्टर इनसे कितना अंश पर होना चाहिए इस बार? 90 अंश पर होना चाहिए। ओके, इस बार हमारा जो कंडक्टर होगा वो कितने अंश पर होगा? 90 अंश पर होगा। ठीक है, तो देखो 90 अंश पे है कि नहीं, बिल्कुल 90 अंश पर है। जरा ध्यान दीजिएगा इसमें, ये आपको बहुत चीज नॉलेज देने वाला है ये सब चीजें। ये रहा P1, तो ये इसको मानेंगे P2 और ये होगा न्यूट्रल। तो इस समय देखिए इनसे कितना अंश पर है, 90 अंश पर है। ओके, तो दोनों फेज एक दूसरे से कितने अंश पर रखा गया है, 90 अंश पर। अब हम चलते हैं इनका वेव डायग्राम देखते हैं। अब इनका हम वेव डायग्राम देखेंगे यहां पर। चलिए P1 phase का तो वेव डायग्राम जैसे आप पहले बनाते थे वैसे ही बनेगा, तो उसका बना लीजिए। P1 phase का जो वेव डायग्राम आप बनाते थे वही बनेगा, इसका हम बना लेते हैं, ऐसे चलेगा। ये किसका है, P1 phase का है, यह हमारा P1 phase का है। जरा P2 की बात किया जाए, जब P1 zero था तो P2 देखिए मैक्सिमम पे था, क्योंकि पूरा फ्लक्स कटेंगे इनसे। ओके, इसका मतलब क्या हुआ, जब P1 zero है तो P2 यहां से स्टार्ट होगा। जब P1 हमारा जीरो रहेगा तो P2 कहां से स्टार्ट होगा बाबू, ऊपर से स्टार्ट होगा। ठीक है, यहां से स्टार्ट होगा। अब देखो तो जब ये ऊपर जाएँगे तो ये नीचे आएँगे, देखो जब ये ऊपर जाएँगे तो नीचे आके फिर जीरो हो जाएँगे। कितना अंश चल के, 90 अंश चल के जीरो हो जाएँगे, मतलब 90 डिग्री यही तो है सब इनके बीच वाला, मतलब ये भाई साहब 90 डिग्री चल के जीरो हो जाएँगे।
ओके, तो देखो अब दोनों का रिजल्टेंट जो है, देखो यहां से लेकर ये पॉजिटिव है, इतने थोड़ा पॉजिटिव है, दोनों जुड़ जाएंगे, ऊपर चला जाएगा ग्राफ, जीरो नहीं होगा। ओके, ये किसका है बाबू? ये हमारा है P2 phase का। चलो अगर मैं इस P1 का इक्वेशन लिखूं, अगर P1 के लिए मैं E1 लिखूं तो E1 equal to कितना निकलेगा? EM sine omega t, equation number first. और E2 को मैं लिखूं तो मैं लिख सकता हूं EM sine omega t plus नब्बे, इक्वेशन नंबर सेकेंड। ठीक है, तो देखो ये नब्बे डिग्री आगे चल रहे हैं, इसमें से कितना अंश आगे हैं ये नब्बे डिग्री, तो वही ओमेगा टी प्लस नब्बे कर देना। ओके, अगर मैं दोनों को देखूं तो दोनों दूसरे से कितना अंश पे है? नब्बे अंश पर है। मतलब मैं लिख सकता हूं कि अगर, अगर सपोज that यह E1 है तो E2 इनसे कितना अंश पे रहेगा? नब्बे अंश पे। इन दोनों का जो रिजल्टेंट होगा ये होगा E, और E इक्वल टू कितना लिख सकते हैं? स्क्वायर रूट में E1 square plus E2 square, कौन से प्रमेय से? पाइथागोरस से, बिल्कुल लिख सकते हैं E1 square plus E2 square. Okay, चलिए जरा हम इसके वैल्यू को निकालते हैं। जैसे कि अभी मैं दो ग्राफ को यहां पर बनाऊं, अगर मैं उसके ग्राफ को यहां पर बनाऊं तो देखिए थोड़ा सा हाफ साइकिल में ले रहे हैं यह, और यहां से जो ग्राफ बनेगा यह बनेगा। ठीक है, ये बताओ कितना डिग्री है? ये जीरो डिग्री है, ये नब्बे है, ये एक सौ अस्सी है, ये दो सौ सत्तर है और ये तीन सौ साठ है। ओके, इतना है। चलो एक काम करो, माना, माना सपोज that हमने माना कि, माना कि ओमेगा टी का मान, सपोज that omega T का मान जीरो हो। अगर ओमेगा टी जीरो होगा, अगर ओमेगा टी जीरो होगा तो देखो ई भाई साहब ई वन है और ई भाई साहब ई टू है, तो ओमेगा टी जीरो पर ई वन जीरो है, लेकिन देख लेते हैं कितना है। ई वन इक्वल टू कितना आएगा? E M sine omega t. Okay, और यहां पर ई एम ओमेगा टी का मान जीरो है तो साइन जीरो आ जाएगा। ओमेगा टी का मान जीरो है तो साइन कितना आ जाएगा? जीरो आ जाएगा। तो ई वन का मान कितना आ गया बाबू यहां से? ई वन इक्वल टू कितना आ गया? जीरो आ गया। आया कि नहीं? चलो जरा ई टू निकाल के देखो कितना आ रहा है। ई टू, अगर ई वन इतना आया तो ई टू कितना आएगा, यहीं से निकाल लो। E two equal to, E two equal to कितना है?
E M sine omega T plus नब्बे है, यही तो है, कितना आ जाएगा? E M sine omega T का मान ज़ीरो प्लस कितना आएगा? नब्बे आएगा। तो साइन नब्बे आएगा, साइन नब्बे का मान कितना होता है? एक होता है, मतलब ई टू का मान कितना आ जाएगा? ई एम के बराबर आ जाएगा। ओके, तो ये बताओ यहाँ से अगर ई वन इतना ज़ीरो आ गया, ई टू कितना आ गया, ई एम आ गया, तो रिजल्टेंट कितना आएगा? ई ई इक्वल टू होता है स्क्वायर रूट में E one square plus E two square, तो कितना आ जाएगा? ई वन का मान कितना है स्क्वायर रूट में ज़ीरो प्लस ई एम का स्क्वायर, ई की वैल्यू कितनी आ गई? ई एम के बराबर, ई एम के बराबर आ गया। ठीक है, कंडीशन टू, चलो अब हम चलते हैं कंडीशन टू। अगर हम इसमें कंडीशन टू अप्लाई करें, अगर हम इसमें कंडीशन हम टू अप्लाई करें तो क्या होगा? देखो अगर मैं omega T equal to suppose that 90 degree मान रहा हूं, ओमेगा टी 90 यहां पर है, तो ई टू ज़ीरो हो जाएगा। तो देखो ओमेगा टी इक्वल टू नब्बे पर क्या होगा? ई वन निकाल लो पहले, E M sine omega T, okay, equal to E M sine नब्बे, और साइन नब्बे का मान एक होता है तो कितना आ जाएगा? ई एम, मतलब ई वन की वैल्यू कितनी आ गई? ई एम के बराबर है भी 90 डिग्री पे ई वन नब्बे डिग्री ई वन मैक्सिमम होगा, और ई टू की वैल्यू कितनी आएगी जरा ये देखो, ई टू इक्वल टू कितना है? E M sine omega T plus नब्बे, तो ओमेगा टी नब्बे है तो नब्बे प्लस नब्बे हो जाएगा, नब्बे प्लस नब्बे, और आप जानते हैं साइन एक सौ अस्सी अंश का मान ज़ीरो होता है, मतलब ई टू कितना आ गया? ज़ीरो आ गया। क्या समझे? अब हम ई निकालेंगे, E equal to square root में कितना होता है? E one square plus E two square, square root में कितना आ जाएगा? ई एम स्क्वायर और प्लस कितना आएगा? ज़ीरो। तो यहां पर ई बराबर क्या आ गया? ओके, आप कहेंगे सर इसको सॉल्व काहे कर रहे हैं बार बार, इसको आप कहाँ सॉल्व कर रहे हैं? तो आपको हम सॉल्व इसलिए कर रहे हैं कि अगर इसके बाद भी कोई इक्वेशन लेके आप सॉल्व करेंगे तो ई का मान ई एम ही आएगा। इसका मतलब सिंगल फ़ेज़ के बराबर ही आता है, क्योंकि सिंगल फ़ेज़ में मैक्सिमम मान ई एम होता है, ठीक, इसमें मैक्सिमम मान ई एम होता है। अब बताइए अगर मैं आरएमएस वैल्यू निकालूं तो अगर सिंगल फ़ेज़ के लिए मैं आरएमएस निकालूं ई आरएमएस, तो कितना आएगा? E M by root two.
यही तो आएगा। और यदि हम टू फ़ेज़ के लिए, अगर टू फ़ेज़ के लिए ई आर एम एस निकालूं ई आर एम एस तो भी कितना होगा? E M by root two. अब हम देख रहे हैं कि चाहे सिंगल फ़ेज़ हो और चाहे टू फ़ेज़ हो, दोनों में ई एम सेम आ रहा है, हर बार ई एम आ रहा है उसमें। ठीक, ऐसा तो है नहीं कि टू ई एम आ जा रहा है, ई एम आ रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि आप लोग सिंगल फ़ेज़ यूज़ करिए चाहे टू फ़ेज़ यूज़ करिए। गाँव वाला टू फ़ेज़ नहीं, वो टू फ़ेज़ नहीं, वो थ्री फ़ेज़ का निकाला हुआ टू फ़ेज़ होता है, वो थ्री फ़ेज़ सिस्टम है। हम जनरेटर की बात कर रहे हैं, जिसे आप जनरेट करते हैं टू फ़ेज़, हम उसकी बात कर रहे हैं। तो यहाँ से यह समझ में आ रहा है कि यदि आप टू फ़ेज़ जनरेटर बनाएँगे तो एक तो 180 अंश पर रखे तो ज़ीरो हो गया था, 90 अंश पर रखा जाए तब भी ईएमएफ तो मिलता है, लेकिन वो किसके बराबर मिलता है? सिंगल फ़ेज़ के बराबर मिलता है। इस यही रीजन है कि हम टू फ़ेज़ का यूज़ न करके हम सिर्फ़ यूज़ किसका करते हैं? सिंगल फ़ेज़ का। क्यों यूज़ करते हैं? क्योंकि टू फ़ेज़ में हमको फ़ायदा नहीं होता है, कोई बेनिफिट नहीं होता है। और जब कोई बेनिफिट नहीं होगा तो फिर उसका यूज़ हम क्यों करेंगे? आई बात समझ में? हम उसका यूज़ नहीं करेंगे। तो टू फ़ेज़ में और थ्री फ़ेज़ में सिंगल फ़ेज़ में क्या अंतर आप समझे? तो सिंगल फ़ेज़ में और टू फ़ेज़ में जो आपके वोल्टेज होते हैं, जो मैक्सिमम वैल्यू होती है, वो क्या मिलता है? बराबर लगभग मिलता है। यही रीजन है कि आप टू फ़ेज़ की सप्लाई का जनरेटर कहीं नहीं देखेंगे। आपके माइंड में आ रहा होगा सर जी गाँव में तो हम देखे हैं, जनरेटर नहीं मोटर देखे होंगे गाँव में, टू फेजी का मोटर देखते हैं, कहते हैं अरे सर जी हमारे टू फेजी मोटर है। बाबू वो भी सिंगल फेजी का ही मोटर है, वो जानबूझ के टू फ़ेज़ में लगाया जाता है ताकि हाई वोल्टेज से मोटर चल जाए। बताएँगे थोड़ा बाद में, जब थ्री फ़ेज़ बढ़ाएँगे तब, अभी नहीं बताएँगे। ओके, ये चीज याद रखना है आपको। याद क्या रखना है कि टू फेजी का सप्लाई आप जनरेट नहीं करेंगे। ओके, चलिए आगे चलते हैं। तो याद हम बस आपको टू फ़ेज़ पढ़ाने का बस एक ही मकसद था कि यूज़ करते हैं कि नहीं करते हैं, अगर नहीं करते हैं तो क्यों नहीं करते हैं, क्योंकि सिंगल फ़ेज़ के बराबर ही सप्लाई देगा तो फिर यूज़ करने से क्या फायदा है, कोई फायदा नहीं। चलो अगला टॉपिक, ये हमारा हो गया कौन सा, टू फ़ेज़। अब हम चलेंगे थ्री फ़ेज़। कौन सिस्टम है बाबू? Three phase system. लेकिन ये आपको अभी हम नहीं पढ़ाएँगे क्योंकि इसको बहुत विधिवत रूप से आगे पढ़ना है, इसलिए अभी इसको मैं ब्लॉक कर रहा हूँ। अभी मैं चलूँगा कौन सा system, four phase system. Four phase system या फिर फोर Phase Supply. अब देखो सिंगल फ़ेज़ बनाते हैं, टू फ़ेज़ नहीं बनाते हैं, थ्री फ़ेज़ बनाते हैं, फोर फ़ेज़ नहीं बनाते हैं। क्यों नहीं बनाते हैं फोर फ़ेज़? अब वो तुमको पता चलेगा यहाँ पर। अगर फोर फ़ेज़ है तो इसमें कितने फ़ेज़ होंगे? चार, P one, P two, P three, P four और न्यूट्रल, चार फ़ेज़ और एक हमारा न्यूट्रल होगा। ओके, इसमें भी वही कंडीशन होगा, लेकिन चलते हैं, जरा ध्यान दीजिएगा। अगर मैं इसका कोण निकालना चाहूँ, कोण एंगल, तो एंगल कितना निकलेगा देख लीजिए। एंगल अगर निकालना चाहें तो एंगल हमारा 360 टोटल है, और डिवाइड बाई कर दीजिए थ्री, सॉरी डिवाइड बाई कितना कर दीजिए फोर, फोर, नब्बे अंश आएगा। आइए बना के देखते हैं नब्बे अंश क्या होता है, जरा इस पे देखा जाए। देखिए अब मैं इसमें नब्बे अंश बनाने वाला हूं। जैसे यह मान लीजिए कि रोटर है और इसके दोनों साइड में एक नॉर्थ है और एक साउथ है, दोनों साइड में एक नॉर्थ है और दूसरा साउथ है। फ्लक्स रेखाएँ नॉर्थ से किधर जाएँगे, साउथ की तरफ जाएँगे। चलो अब मैंने क्या किया, अब मैंने क्या किया है इसमें कि जो कंडक्टर है वो चार डालेंगे इस बार, चार कंडक्टर इसमें डालना है। और कंडक्टर हमारे कैसे होंगे, एक कंडक्टर हमारा यहां होगा, ओके, एक कंडक्टर हमारा यहां होगा, एक कंडक्टर हमारा यहां होगा। देखो नाम भी देते चलो, ये हमारा मान लो पी वन फ़ेज़ है, न्यूट्रल है, तो ये हमारा पी टू फ़ेज़ हो जाएगा, ठीक है, P one phase, P two phase. अब पी थ्री फ़ेज़ यहां होना चाहिए तभी तो नब्बे डिग्री बनेगा उसका। तो पी थ्री फ़ेज़ देख लो, इस पर पी थ्री फ़ेज़ बना दो, तो ऐसे ही बना दो, तो ये हमारा हो जाएगा पी थ्री फ़ेज़, ठीक है। और पी फोर फ़ेज़, तो पी फोर फ़ेज़ भी हमारा इसी में बनेगा, ठीक है। अब पी फोर हमारे यहां बन जाएगा। अब हम उसी पर दिखा नहीं सकते हैं, इसलिए थोड़ा ऐसे दिखा रहे हैं। ये हमारा कौन सा हो जाएगा, पी फोर। आइए इसका वेव डायग्राम देखते हैं, जरा वेव डायग्राम देखा जाए। वेव डायग्राम देखिए, चलिए P1 फ़ेज़ का, तो P1 तो फ़ेज़ यहीं से स्टार्ट हो रहा है, तो जैसे बनाए थे वैसे ही बनेगा, सेम टू सेम। तो देखिए P1 फ़ेज़ का अगर मैं बनाना चाहूं P1 फ़ेज़ का, चलिए एक यहीं तक बना रहे हैं, ज्यादा आगे नहीं जा रहे हैं। P1 फ़ेज़ का हो गया, किसका हो गया, P1 फ़ेज़ का। चलो अब हम बनाते हैं पहले इसका P3 फ़ेज़ का। तो P1 का उल्टा ठीक P3 होगा, ये नीचे जाएगा, तो P3 जो बनाओगे यहां से, तो P3 कैसा होगा, ठीक इसका उल्टा होगा। ओके, ये कौन सा है P1, ये कौन सा है P3। अब P2 का कहां से स्टार्ट होगा, ऊपर है P2, तो P2 यहां से स्टार्ट होगा, और P3 P4 यहां है तो P4 यहां से स्टार्ट होगा। ओके, अब देखो ग्राफ कैसे बनेंगे, जरा उसका ग्राफ के बारे में चर्चा किया जाए। देखो अगर P2 की बात किया जाए तो ये P1 ऊपर जाएँगे तो P2 नीचे आएँगे। अरे ये वाला 90 डिग्री वाला, और ऐसे चलेंगे। और ये वाले भाई साहब यहीं पे वो भी आगे ज़ीरो होंगे, क्योंकि ठीक इसका उल्टा है, ये भी यहीं पे साथ में चलेंगे और साथ में इन्हीं के अपोजिट चलेंगे। अब देखो तुमको क्या दिखाई दे रहा है, दिखाई ये देगा कि भाई देखिए पॉजिटिव है तो ये वाला नेगेटिव है। तो देखो ये हमारा कौन सा है, P2 और ये वाला P4। तो होता क्या है, जो P1 है वो P3 को कैंसिल आउट कर देगा। देखो P1 और P3 एक दूसरे को उल्टा है, P1 और P3 एक दूसरे को उल्टा है, कैंसिल आउट कर देंगे। और P2 जो है वह हमारा P4 को कैंसिल आउट कर देगा। इस प्रकार टोटल ईएमएफ कितना बचेगा बाबू, ज़ीरो बचेगा। ओके, तो यही रीजन है कि फोर फ़ेज़ का सप्लाई भी हम यूज़ नहीं करेंगे और कोई हमारे पास एंगल बचता ही नहीं है कि फोर फ़ेज़ की सप्लाई यूज़ किया जाए। अब फाइव फ़ेज़ सिक्स फ़ेज़ ऐसे ही चलता रहता है। इसलिए हम सबसे अधिक वरीयता देते हैं तो सिर्फ़ दो फ़ेज़ को सप्लाई देते हैं। कौन कौन? एक होता है हमारा सिंगल Phase Supply को हम यूज़ करते हैं और एक हमारा थ्री Phase Supply को यूज़ करते हैं। और सब सप्लाई बनाने से हमको कोई फायदा नहीं होता है। आपके माइंड में आना चाहिए कि सर जी ऐसा है तो हम पाँच फ़ेज़ दस फ़ेज़ वाला यूज़ करते तो कितना अच्छा रहता। ऐसा नहीं है। अब जो ऊपर वायर वो देखते हैं ना, उतना ज्यादा वायर वो थ्री फ़ेज़ सिस्टम ही है, वो आप उसमें ज्यादा वायर होते हैं, वायर की संख्या बढ़ा दी जाती है, डबल सर्किट हो जाता है। वो ऐसा मत समझिए कि दस फ़ेज़ वाला सप्लाई है, ऐसा कुछ नहीं है। ओके, तो याद क्या रखना है आपको कि आप टू Phase Supply यूज़ नहीं कर पाएँगे क्योंकि उसमें फायदा नहीं होता है। फोर फ़ेज़ में आप यहाँ बन ही नहीं पाएगा, तो यूज़ किसका करेंगे, सिर्फ सिंगल फ़ेज़ और थ्री फ़ेज़। ओके, तो आपको ये मैं, मैंने बता दिया कि ये सब बनते कैसे हैं, कैसे फ़ेज़ निर्धारण होता है। ओके, चलेंगे अब अगला टॉपिक पर। अब चलते हैं अपने बी डबल ई के मेन टॉपिक पर। ये तो था थोड़ा सा एक्स्ट्रा नॉलेज था कि आप फ़ेज़ बनाते हैं तो क्यों बनाते हैं, क्यों नहीं बनाते हैं, ये थोड़ा सा एक्स्ट्रा नॉलेज था। ओके, चलते हैं अब अपना अगला टॉपिक पर। ओके, हाँ चलो अब आपका मेन टॉपिक स्टार्ट हो रहा है। देखिए अब हम चलेंगे, हम चलेंगे इक्वेशन से वेक्टर बनाना। हम चलेंगे, हेडिंग लिखेंगे इक्वेशन से वेक्टर तैयार करना। ये सब आना चाहिए आपको, तभी आपको आगे की चीज समझ में आएँगी, वरना आपको समझ में नहीं आएगा। तो हम पढ़ेंगे कि कोई इक्वेशन दिया हो तो उसके वेक्टर कैसे बनाएँगे। तो देखो वेक्टर बनाने के लिए सबसे पहले एक चीज याद रखना है। क्या याद रखना है कि आप जो भी काम करेंगे वो सभी काम एंटी क्लॉकवाइज होगा।
वो सभी काम एंटी क्लॉकवाइज होगा। एंटी क्लॉकवाइज मतलब आप जब घड़ी यूज करते हैं आप लोग घड़ी, तो यहाँ लिखा रहता है बारह, ठीक है, और यहाँ लिखा रहता है छह, यहाँ लिखा रहता है तीन, और यहाँ लिखा रहता है नौ, लिखा रहता है। तो घड़ी की जो सुई होती है, घड़ी की जो सुई होती है वो कैसे चलती है, ऐसे। ये होता है क्लॉकवाइज। ये क्या होता है, क्लॉकवाइज। तो घड़ी के सुई की दिशा में चलेंगे तो उसको बोलेंगे कौन सा, क्लॉकवाइज। लेकिन आपको देखिए ऐसे चल रहा है ये, लेकिन आपको ऐसे चलना है, उल्टा चलना है, तो इसको हम क्या बोलेंगे बाबू, एंटी क्लॉकवाइज। ओके, तो जो भी आप काम करेंगे वेक्टर से इक्वेशन से इक्वेशन से वेक्टर बनाने के लिए आप हमेशा एंटी क्लॉकवाइज ही चलेंगे, इसको रट्टा मार लीजिएगा। ओके, क्योंकि बहुत काम आने वाला है। अब हम इक्वेशन देंगे और इक्वेशन से वेक्टर कैसे बनाते हैं जरूर देखिएगा यहां पर, क्योंकि आगे काम आने वाला है। चलिए ध्यान दीजिएगा, पहला हम कुछ क्वेश्चन देंगे, उससे आप इक्वेशन से वेक्टर बनाएंगे। जैसे E is equal to दिया हुआ है समीकरण, E is equal to दिया है E M sine omega T, और एक और दिया हुआ है ए मान लीजिए E one, ए मान लीजिए E two, E two is equal to दे रखा है E M sine omega T plus दिया है थर्टी, प्लस कितना दिया हुआ है थर्टी। ओके, तो आप इसका वेक्टर कैसे बनाएंगे, इसका आप वेक्टर कैसे बनाएंगे, दोनों को मिला के आपको वेक्टर बनाना है। तो वेक्टर बनाने के लिए करना क्या है कि जो E is equal to E M sine omega T दिया है पहले उसको खींच लीजिए, उसमें कुछ नहीं दिया है ना तो पहले उसको खींच लीजिए, तो वो इसको अपने आप से आप इधर खींच लीजिए। ये हमारा कौन सा हो गया ई वन। अब चलेंगे इसमें, देखिए E M sine omega T है, अब ओमेगा टी में देखिए क्या जुड़ा हुआ है वही देखा जाता है। तो ओमेगा टी में क्या जुड़ा हुआ है, तीस जुड़ा हुआ है। तो अगर प्लस है तो देखिए एक चलते हैं डायरेक्शन, ये डायरेक्शन, अगर प्लस है तो ऊपर जाएगा, अब माइनस है तो नीचे आएगा। मतलब प्लस है तो लीड करेगा और माइनस है तो लैग करेगा, अग्रगामी और पश्चगामी। तो देखिए अगर प्लस है तो इसका मतलब हुआ कि इससे, इसमें देखिए इस दिशा में, तो उस दिशा में चलेंगे तो कितना अंश पे चलेंगे, तीस अंश पर। तो यहां से चलेंगे ऊपर की तरफ, ये होगा कौन सा ई टू, और कितना अंश पे होगा, तीस अंश पर। तो यह इसका वेक्टर है। आया समझ में कैसे वेक्टर बनाना है? ठीक है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चलेंगे तो जो आगे चलेगा उसको इस दिशा में, जो पीछे रहेगा उसको इस दिशा में बनाएंगे। तीस अंश अग्रगामी या तीस अंश पश्चगामी बन जाएगा। चलिए दूसरा क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन है, अगर दिया है E one equal to suppose that दिया है E M sine omega T, ठीक है, इक्वेशन नंबर फर्स्ट, और ई टू इक्वल टू दे दिया है E M sine ओमेगा टी अब माइनस तीस दिया हुआ है, एंगल घटा दिया है इस पर, कोई दिक्कत नहीं, हम जो बनाए थे वैसे ही बनाएंगे अभी भी। सबसे पहले ऊपर वाला खींच लीजिए, तो सबसे पहले ऊपर वाला जब खींचेंगे ऐसे तो ये हो जाएगा हमारा ई वन। अब चलेंगे ई टू के बारे में, तो ई टू देखिए omega T, omega T, omega T में से माइनस हुआ है, इसका मतलब हुआ इधर पीछे चलेगा वो, तो ओमेगा टी में से माइनस हुआ है, इसका मतलब पीछे चलेगा, तो पीछे की तरफ खींच दीजिए, ये हमारा कौन सा हो जाएगा ई टू, कितना अंश से पीछे रहेगा वो, तीस अंश से। ओके, तो ये हमारा ग्राफ हो जाएगा, यह इसका वेक्टर डायग्राम हो जाएगा, बना लेंगे। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन मान लीजिए दिया है E is equal to दिया है, suppose that E is equal to E M, value भी दे सकता है साइन ओमेगा टी, और E two is equal to चाहे ई वन ई टू ही मान लीजिए अभी, ई टू is equal to दे दिया है E M sine omega T, अब प्लस दे दिया है नब्बे अंश, नब्बे अंश प्लस दिया है, तो उसको कैसे बनाएंगे आप लोग? तो पहले हम ई वन को खींच लेंगे, यहां पर यह होगा ई वन, अब एंटी क्लॉकवाइज चल लेंगे, तो उसमें देखिए ई वन में प्लस हुआ है, तो इसका मतलब प्लस में ऊपर ऐसे कितना डिग्री पर, नब्बे डिग्री पर, ये हो जाएगा कौन सा, ये हो जाएगा कौन सा, ई टू। ओके, तो ऐसे बन जाएगा, याद रहेगा। तो ये हुआ इक्वेशन से वेक्टर बनाना। और भी चलेंगे हम, अभी खत्म नहीं हुआ, थोड़ा और चलिए। जैसे आइए कुछ क्वेश्चन और करेंगे हम, ऐसे थोड़े छोड़ देंगे आपको हम, थोड़ा और कुछ क्वेश्चन करते हैं। जैसे यहां दिया है E equal to E M sine omega T, और धारा इक्वल टू दिया है I equal to I M sine omega T plus एक सौ अस्सी दिया हुआ है, इतना दिया हुआ है। तो इसको कैसे बनाएंगे देखिए, तो हम पहले जैसे हम बनाते थे वैसे बनाएंगे। पहले ई का खींच लेंगे अपने आप से, ई को खींच लीजिए इस साइड में, ई हो गया। अब धारा देखिए, धारा एक सौ अस्सी आगे चल रहा है, एक सौ अस्सी आगे ऐसे ले लीजिए, तो इनसे एक सौ अस्सी आगे इधर हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा धारा। आया समझ में कैसे खींचना है, तो ऐसे खींचेंगे आप लोग। ओके, अब चलिए सेकंड कंडीशन, और भी कुछ क्वेश्चन देखते हैं। जैसे मान लीजिए एक और क्वेश्चन दिया हुआ है, E is equal to दिया है E M sine omega T, और I equal to भी दे दिया है I M sine omega T, दोनों सेम दे रखा है, तो कैसे बनाएंगे? अगर सेम दे रखा है तो इसमें ओमेगा टी प्लस जीरो कर लीजिए, मतलब जीरो डिग्री से आगे या पीछे है, ऐसे कह सकते हैं, मतलब दोनों में कलांतर जीरो है, जीरो डिग्री का, तो कैसे निकालेंगे? तो कोई कोई वो नहीं, दिक्कत नहीं, आप पहले ई खींच लीजिए, ई हो जाएगा। और धारा देखिए कितने अंश आगे पीछे चल रहा है, ज़ीरो अंश, तो ज़ीरो अंश मतलब इसी पर, तो इसी पर धारा भी दिखा लीजिएगा उसी दिशा में। अब देखिए ए अग्रगामी और पश्चिगामी नहीं है। अगर देखिए कुछ लोग कहेंगे कि सर जी आई तो छोटा है और ये बड़ा है तो ये अग्रगामी पश्चिगामी, ऐसा कुछ नहीं है। इसका मतलब ये है कि ई का जो मैग्नीट्यूड है, ई का जो परिमाण है, ई का जो परिमाण है इज ग्रेटर देन आई का परिमाण। मतलब इसका मतलब क्या हुआ, दोनों का दिशा तो सेम है लेकिन परिमाण में अलग अलग है। इसका मतलब अगर ये 10 वोल्ट है तो ये 2 एम्पियर है, ठीक है, इसका मतलब ये होता है। आप चाहें तो इसको ऐसे भी दिखा सकते थे, इसी ग्राफ को आप चाहें तो ऐसे भी दिखा सकते हैं। इधर आप आई मान सकते हैं, इधर आप, रुक जाइए थोड़ा सा, देखिए तो आप इसमें दिखा सकते हैं ई का जो परिमाण का मतलब ऐसे 10 वोल्ट 2 एम्पियर, तो उसी तरह इसमें भी मान सकते हैं कि आई ज्यादा हो सकता है और वोल्टेज कम हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, बिल्कुल आप बना सकते हैं उसको। कैसे होता है देख लेते हैं। देखिए हो सकता हो कि वोल्टेज कम हो, ये वी है, तो इसको देख लीजिए, इसका मतलब क्या हुआ कि जो आई का परिमाण है, आई का जो परिमाण है इज ग्रेटर देन वी के परिमाण से। अब इसका मतलब क्या हुआ, हो सकता हो कि जो करंट है वो 10 एम्पियर हो और जो वोल्टेज है वो 2 वोल्ट हो, बिल्कुल हो सकता है। आप कहेंगे ऐसा कैसे हो सकता है, आइए मैं दिखा दे रहा हूं आपको, एग्जांपल दे दे रहा हूं यहां पर, आइए एक एग्जांपल दे दे रहे हैं। जैसे मान लीजिए कि कोई बैटरी हमारे पास है, यहां पर कोई बैटरी है और यहां पे एक लोड लगाया गया है। ये बैटरी हमारा मान लीजिए 10 वोल्ट का है, ठीक है, बैटरी हमारा 10 वोल्ट का है। अब कंडीशन नंबर एक है, कंडीशन नंबर एक है कि यहां पर आर ओम का रेजिस्टेंस लगाया गया है, तो इसमें धारा कितनी फ्लो होगी, आई। तो I is equal to कितना होगा, वी बाई आर, यही तो होगा, I equal to V R. तो कंडीशन नंबर एक लेके चलो, मान लो I equal to voltage 10 volt का है, लेकिन रेजिस्टेंस यहां पर हम लगा दिए 2 ओम का, तो कितना आ जाएगा, देखो 5 एम्पियर आएगा कि नहीं आएगा। अगर इसको आर का मान 2 ओम रख दिया तो 5 ओम आएगा। इसका मतलब हुआ कि इस समय जो वोल्टेज है वो करंट से ज्यादा है। देखो वोल्टेज 10 अरे 5 है, उल्टा भी तो हो सकता है यार। I equal to कितना होता है, वी बाई आर. वोल्टेज मान लो वही है 10 वोल्ट का है, वोल्टेज हमारा कितना वोल्ट का है, 10 वोल्ट का ही है। अब मान लो यहाँ जो रेजिस्टेंस है वो 0.5 ओम का लगा दिया तुमने, तो कितना आ जाएगा, 20 एम्पियर।
तो इस समय देखो करंट ज़्यादा आ गया, अब वोल्टेज हमारा कम हो गया, मतलब वोल्टेज 10 वोल्ट है, करंट 20 एम्पियर आ गया। तो ज़रूरी नहीं है कि वोल्टेज ही ज़्यादा हो करंट कम हो, ऐसा ज़रूरी नहीं, वो सर्किट के ऊपर डिपेंड करता है और लोड के ऊपर डिपेंड करता है। तो ऐसे बनेंगे इसका वेक्टर डायग्राम। तो इसका वेक्टर डायग्राम आप लोग याद रखेंगे। अगला चलते हैं। अगला मान लीजिए कि और मैं क्वेश्चन दे रहा हूँ, जैसे कि मान लीजिए V इक्वल टू दिया है V M sine omega T और I equal to दे दिया है minus I M sine omega T, minus I M sine, ठीक है, ओमेगा टी। इसका कैसे वेक्टर बनेगा? कोई दिक्कत नहीं, माइनस मतलब विपरीत है तो एक इधर तरफ़ भी दिखा दीजिएगा, तो यहीं से इधर की तरफ़ आई दिखा दीजिएगा, क्या प्रॉब्लम है, बिल्कुल बन सकता है। ओके, अच्छा इसको एक और तरीके से दिखा सकते हैं, इसको इधर ही तरफ़ ई दिखा सकते हैं और इसको अलग से भी चाहे तो आप दिखा सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि एक वैसे दिखाया जाए, हो सकता है दोनों बराबर भी हो सकते हैं, ऐसा नहीं है कि बड़ा होगा, ये भी तो हो सकता है यार, इसमें ये भी तो हो सकता है I equal to V by R, V का मान कितना वोल्ट है, 10 वोल्ट, आर रेजिस्टेंस भी 10 ओम का लगा दो तो एक आ जाएगा। सो ये सॉरी सॉरी बराबर करना है ना, तो बराबर करने के लिए मैं क्या कर दूँ, अगर 10 वोल्ट है तो अगर मैं एक ओम का रेजिस्टेंस लगा दूँ तो 10 एम्पियर नहीं आ जाएगा। इस समय इसका I equal to कितना है, वी है। 10 वोल्ट की बैटरी थी, 10 वोल्ट का बैटरी था, 10 एम्पियर धारा भी आ गया, दोनों बराबर भी हो सकते हैं, तो ज़रूरी नहीं है वो कोई कंडीशन अप्लाई हो सकता है। चलो इसका ग्राफ देखो, V is equal to V M sine omega T, I is equal to minus I M sine omega T का ग्राफ ऐसे चलेगा, अपोजिट में चलेगा। ओके, तो ये सब कुछ ये वेक्टर इक्वेशन से वेक्टर है, तो ये आपको आना चाहिए। ओके, चलिए ठीक है, नेक्स्ट लेक्चर में आपको पढ़ाते हैं आगे। जो अगला टॉपिक हम पढ़ाएँगे अभी इक्वेशन से वेक्टर, अब फिर पढ़ाएँगे वेक्टर से इक्वेशन कैसे लिखते हैं, और फिर आपको पढ़ाया जाएगा वेव डायग्राम कैसे बनाते हैं। ओके, आज के लिए इतना।